Hey guys, welcome back with me Sugandha. मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ Flavours Premium में। तो आज एक bhindi के साथ हम बिल्कुल भी मज़ेदार रेसिपी देखने वाले हैं। ट्रस्ट मी गाइस, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और आपका इसे कलर और इसका टेक्सचर देख के तो ऑलमोस्ट आइडिया आ ही गया होगा कि कितनी क्रीमी और डिलीशियस बनती होगी ये रेसिपी। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि bhindi do pyaza की रेसिपी को किस तरह से बनाया जाता है। बहुत ही इजी रेसिपी को मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है कि इसे किस तरह से बनाया जाता है। तो हम इसका बेसिक प्रिपरेशन बना लेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़े से काजू लिए जिन्हें मैंने गर्म पानी में सोक करके रखा था। लगभग मैंने इन्हें आधा घंटे के लिए सोक करके रखा था। उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला और इसे हम अच्छे से ग्राइंड करेंगे। एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे हम इसका। कुछ इस तरह से पेस्ट बन के रेडी हो जाता है। तो अभी इसी के साथ मैं यहाँ पे ऐड करूँगी हमारा दही। आप इसे डायरेक्टली विस्क करके भी डाल सकते हैं दही को, लेकिन मैं इसके साथ ही इसे ब्लेंड करूँगी तो अच्छे से ब्लेंड हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं एक बाउल के करीब, स्मॉल बाउल के करीब दही लिया है और इसे भी हम काजू पेस्ट के साथ एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे। आप देख सकते हैं हमने इसे मिक्सी में चला लिया है। कुछ इस तरह से बहुत ही ब्यूटीफुल सा बन के रेडी हो चुका है। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे bhindi को फ्राई करेंगे। तो मैंने bhindi को साफ़ करके यहाँ पे कट कर लिया है। एक बात का ध्यान रखना है कि bhindi को काटते हुए इसमें बिल्कुल भी पानी ना हो। धोने के बाद आप इसे अच्छे से पोंछ लें ताकि इसमें वो चिपचिपा एक लेस आता है वो ना आए। तो मैंने इस तरह से सारे bhindi को कट करके रख दिया और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है। आप इसमें और एक दो चम्मच भी ऐड कर सकते हैं, ऑयल का कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसमें मैंने अब bhindi को ऐड किया है और इसे हम अच्छे से फ्राई होने देंगे। थोड़ा सा ऑयल कम था तो मैं यहाँ पे ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा रही हूँ। और हमें ये जो प्रोसेस है वो बिल्कुल भी हाई फ्लेम पे, यानी कि जो बड़ा वाला बर्नर होता है उस गैस पे आप कीजिए तो बेहतर होगा। तो ये bhindi अपना चिपचिपा लेस रिलीज़ होता है इसमें गर्म होने के बाद, तो वो नहीं होगा यहाँ पे। तो हमें बिल्कुल भी इसे हाई फ्लेम पे ही करना है। साथ ही में यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ इसे टॉस करते वक्त ही। आप चाहें तो नमक के साथ थोड़ी सी हल्दी भी ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमें इसी तरह से सारी bhindi को इस तरह से फ्राई कर लेना है। एक बार इसमें थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तो आप उसके बाद इसका गैस ऑफ स्लो कर सकते हैं और इसे बीच में ढक्कन दे के भी पका लीजिए ताकि वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। मैंने यहाँ पे बीच में चार पाँच मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दिया था गैस को ढक्कन लगा के। साथ ही में मैंने यहाँ पे प्याज को कट किया है इस तरह से बड़े बड़े चंक्स के टाइप मैंने यहाँ पे क्यूब कट किया है, उसे भी हम इसी के साथ फ्राई करेंगे। आप चाहे तो bhindi को निकाल के बाद में भी इसको फ्राई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना था, सिर्फ टॉस करना था। तो मैंने इसे bhindi के साथ ही हो जाएगा bhindi होने तक, इसलिए मैंने इसी के साथ इसको ऐड किया है। तो इसे भी हम अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे। अब आप देख सकते हैं हमारी bhindi ऑलमोस्ट डन हो चुकी है। तो हम पहले bhindi को निकाल लेंगे, तब तक हमारा प्याज भी बहुत ही अच्छे से इसमें फ्राई हो जाएगा।
तो पहले मैं यहाँ पे bhindi को सारे निकाल रही हूँ और bhindi को निकालते वक्त आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि ये पैन में Onion भी बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुका है हमारा। तो अब हम इसको भी निकाल लेंगे इस सेम बाउल में। थोड़ा सा हल्का सा इसको हमें सॉफ्ट करना है, बाकी कुछ नहीं है प्याज का। आप इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से, लेकिन ये इस ग्रेवी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट देता है। थोड़ा सा इसमें जो क्रंच आता है वो बहुत ही अमेजिंग लगता है खाने में। तो यहाँ पे मैंने फिर से ऑयल को हीट किया है। तीन से चार चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे ऑयल डाला है। साथ में मैंने थोड़ा सा जीरा, जीरे को अच्छे से डांस करने देते हैं। यहाँ पे जीरे का डांस यहाँ पे बिल्कुल भी ख़त्म हो चुका है, आप देख सकते हैं। ये ख़त्म होने के बाद मैं यहाँ पे प्याज डाल रही हूँ। लगभग मीडियम साइज़ के मैंने दो प्याज लिए थे जिन्हें मैंने मीडियम चॉप करके लिया है और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे इसके अंदर। थोड़ा सा इसको आप देख सकते हैं लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक भी आप कर सकते हैं, या फिर थोड़ा सा टॉस कर लीजिए जब तक ये थोड़े से सॉफ्ट ना हो जाए। तो कुछ इस तरह से हमारा हो चुका है। तो उसके बाद हम डालेंगे इसमें गार्लिक। इसे मैंने थोड़ा सा चॉप करके गार्लिक लिया है, एक हरी मिर्च को काट के लिया है। पहले हम Onion को फ्राई करेंगे, उसके बाद ही गार्लिक को डालेंगे ताकि गार्लिक का इसमें flavour आ जाए। इसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी डाली है जो हमारी ग्रेवी को लगेगी उतनी ही। साथ ही में मैं यहाँ पे दो चम्मच के करीब लाल मिर्च ले रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं जितना आपको तीखा पसंद हो। साथ ही मैं यहाँ पे गरम मसाला डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब। ये मेरा सा चम्मच छोटा है तो मैंने एक चम्मच लिया है, आप हाफ चम्मच भी ले सकते हैं। और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। रीज़न तो आपको पता है कि मसाले बहुत ज़्यादा जले ना, इसलिए हम इसको स्पीड कम करने के लिए पानी डालते हैं। साथ ही मैं यहाँ पे कट किया हुआ मैं यहाँ टमाटो ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे जिसे मैंने फाइन चॉप करके लिया है। साथ ही मैं इसको सॉफ्ट करने के लिए मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ नमक, जिससे कि ये बहुत ही जल्दी पक के रेडी हो जाएगा। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसको ढक्कन लगा के अच्छे से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। ऑलमोस्ट हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं और देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से पका हुआ दिख रहा है। आप इसे थोड़ा सा यहाँ पे मैश भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं इसे मिक्स करते वक्त ही थोड़ा सा मैश कर रही हूँ उस तरह से, या फिर आप इसी तरह से इसको भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ जिंजर के जुलियन। यहाँ पे मैंने अदरक को लंबे लंबे लच्छे में काट लिया है यहाँ पे, तो उसे मैंने ऐड किया है। और साथ ही में जो हमारी Curd और Cashew वाली जो पेस्ट है उसे मैं इसी टाइम पे डाल रही हूँ ताकि इसे मैं अच्छे से भून सकूँ। यहाँ पे पानी डालने के बाद ये अच्छे से हमें रोस्ट करने के लिए टाइम नहीं मिलेगा, तो इसे हमें इसी में डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे आपने इसको ज़्यादा नहीं पकाया तो भी चलेगा, क्योंकि हमें इसको पूरा ऑयल रिलीज़ होने तक इतना इसे फ्राई नहीं करना है, क्योंकि ये आपके ग्रेवी को एक बहुत ही अच्छे से थिकनेस देगा। और थोड़ा सा मैं यहाँ पे पानी ऐड करूँ जब ये पक के रेडी हो गया है तो लगभग दो तीन मिनट में ये रेडी हो जाता है। साथ ही मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल रही हूँ। नमक थोड़ा ध्यान से डालना है क्योंकि हमने bhindi में भी नमक डाला है, टमाटर में डाला है, और अब जो हमने नमक डाला है वो सिर्फ ग्रेवी को जितना लगेगा उस हिसाब से हमें यहाँ पे ऐड करना है। तो अब हमारी ये ग्रेवी ऑलमोस्ट पक रही है, तो उसमें मैं यहाँ पे bhindi और प्याज को डाल के अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इसे कवर करके चार पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, क्योंकि हमारा ऑलमोस्ट bhindi पक चुकी है तो हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अब देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से ग्रेवी बन के रेडी दिख रही है हमें। ऑयल भी साइड से रिलीज़ हो रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। साथ ही मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ कटा हुआ बारीक धनिया। आप इसी के साथ इसमें कसूरी मेथी डाल सकते हैं, उसमें इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट मिलती है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स दे देंगे और अब हमारी ये डिश खाने के लिए बिल्कुल भी रेडी है। अब देख सकते हैं बहुत ही इजी रेसिपी है, इसे बनाना भी बहुत ही इजी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। इसके पूरे डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है, तो प्लीज़ चेकआउट। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकॉन को भी ज़रूर क्लिक कीजिए।